Hello guys, welcome to my YouTube channel the online education point. आज है 13 अगस्त और 13 अगस्त से कौन कौन से रिलेटेड Current Affairs बन सकते हैं उसे देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एंड पिछली वीडियो का जो करेक्ट आंसर होगा, यानी जो जैव ईंधन था वो विश्व जैव ईंधन आपको 10 अगस्त को मनाया जाता है, इसलिए आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया है? आपको बताना है कि इंटरनेशनल यूथ डे कब मनाया गया। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है 12 अगस्त, सेकंड में है 10 अगस्त, थर्ड में है 9 अगस्त एंड फोर्थ में है 11 अगस्त। आपको बताना है कि इंटरनेशनल यूथ डे यानी अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस से कब मनाया गया है। तो जो आपका फर्स्ट का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, यानी अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस 12 अगस्त को मनाया गया है। सेकंड नंबर है, हाल ही में ब्रिटिश कंपनी हाउस फ्रेश द्वारा किस देश को विश्व का सबसे प्रदूषित घोषित किया गया है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है पाकिस्तान, सेकंड में है भारत, थर्ड में है मंगोलिया एंड फोर्थ में है बांग्लादेश है। आपको बताना है कि सबसे पॉल्यूटेड कंट्री किसे घोषित किया गया है। ब्रिटिश एक कंपनी है जिसका नाम है हाउस फ्रेश। तो आपका सेकंड का करेक्ट आंसर हो जाएगा, आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी बांग्लादेश को सबसे पॉल्यूटेड पॉल्यूटेड घोषित किया गया है। उसके बाद सेकंड पर पाकिस्तान है, थर्ड पर इंडिया है एंड फोर्थ पर मंगोलिया है। आप इसे नोट कर लीजिए, ठीक ना। एंड फोर्थ पर आपका मंगोलिया हो जाएगा। ठीक, फर्स्ट पर आपका बांग्लादेश है। तो आप इसे नोट कर लीजिए, या कहीं नोट करना चाहते हैं तो लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट है थर्ड नंबर। थर्ड नंबर है, हाल ही में जेके टायर द्वारा किसको नया ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है? यानी जो जेके टायर है वो अपना ब्रांड एम्बेसडर किसको चुना है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है अक्षय कुमार, सेकंड में है कार्तिक आर्यन, थर्ड में है नारायण कार्तिकेयन एंड फोर्थ में है महेंद्र सिंह धोनी। तो जेके टायर है वो अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नारायण कार्तिकेयन को चुना चुना है, ठीक ना। तो इसलिए आपका थर्ड का सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है फोर्थ नंबर। फोर्थ नंबर है, हाल ही में कौन कौन सा विधेयक राज्यसभा में पारित हुआ है? यानी आपको बताना है कि कौन सा नंबर का जो विधेयक है वो राज्यसभा में पारित हुआ है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है 75वां, सेकंड में है 127वां, थर्ड में है 121वां एंड फोर्थ में है 122वां। तो जो आपका फोर्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी एक सौ सत्ताईसवां आपका विधेयक राज्यसभा में पारित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है फिफ्थ नंबर। फिफ्थ नंबर है, हाल ही में आईसीसी द्वारा किसको प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है? आपको बताना है कि आईसीसी हर मंथ एक नया नए मेंस और वुमेन्स में से प्लेयर ऑफ द मंथ चुनता है, तो बताना है कि उनका नाम क्या है जिनको प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है साकिब अल हसन, सेकंड में है स्टेफिन स्टेफनी टेलर, थर्ड में है जसप्रीत बुमराह एंड फोर्थ में है ए एंड बी। तो जो आपका फिफ्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, यानी साकिब अल हसन और स्टेफनी टेलर को प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है आईसीसी द्वारा। ठीक, और आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है? तो सऊदी अरबिया में है। ठीक है, सऊदी अरब में आईसीसी का मुख्यालय है, यानी हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट है सिक्स नंबर। सिक्स नंबर है, हाल ही में कौन सा राज्य राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने करने का आदेश जारी करने वाला पहला राज्य बन गया है? यानी राष्ट्रीय नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को लागू करने का आदेश वो कौन सा राज्य जारी किया है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है केरला, सेकंड में है कर्नाटका, थर्ड में है हरियाणा एंड फोर्थ में है गुजरात। तो जो आपका सिक्स्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, यानी कर्नाटका और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को लागू करने का आदेश जारी करने वाला पहला राज्य बन गया है। ठीक, नेक्स्ट है सेवेंथ नंबर। सेवेंथ नंबर है, किस राज्य ने वालमार्ट वृद्धि और हकदार के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? यानी एमओयू साइन किया है किस राज्य ने, किसके साथ? वालमार्ट वृद्धि एंड हकदार के साथ है। आपको बताना है कि कौन सा वो राज्य है जो वालमार्ट वृद्धि और हकदार के साथ एमओयू साइन किया है। तो एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है हरियाणा, सेकंड में है गुजरात, थर्ड में है राजस्थान एंड फोर्थ में है केरला। तो जो आपका एमओयू साइन करने वाला राज्य बना है वो आपका हरियाणा बना है। ठीक, हरियाणा अपना वालमार्ट वृद्धि और हकदार के साथ एक एमओयू यानी member of understanding memorandum of understanding sign किया है। एमओयू का मतलब होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी समझौता ज्ञापन है। आपका सेवेंथ का ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है एट नंबर। एट नंबर है, जापान हर साल किस दिन को नागासाकी दिवस के रूप में मनाया जाता है, मनाता है? आपको बात बताना है कि जापान हर साल किस दिन को नागासाकी नागासाकी दिवस के रूप में मनाता है।
जो नागासाकी पर बम गिरा था उसके दिन, उसके उस जिस दिन को गिरा था उस दिन को एक दिवस के रूप में मनाता है। आपको बताना है कि किस दिन को वो मनाता है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है ग्यारह अगस्त, सेकंड में है दस अगस्त, थर्ड में है नौ अगस्त एंड फोर्थ में है आठ अगस्त। तो जो आपका एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। एट का आपको सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, नौ अगस्त को मनाता है। ठीक, नेक्स्ट है नाइन्थ नंबर। नाइन्थ नंबर है, हाल ही में रोल्फ गुंजाविस पर हमला करने वाला हमला किया गया, वो किस देश के प्रधानमंत्री थे? एक व्यक्ति हैं रोल्फ गोंजाल्विस, उन पर हाल ही में हमला हुआ है, बताना है कि वो किस देश के प्रधानमंत्री हैं। हंगरी, आपके फर्स्ट ऑप्शन में हंगरी है, सेकंड में है Saint Vincent and the Grenadines, Saint Vincent and Grenadines, second में है कोलंबिया, थर्ड में है चिली। आपको बताना है कि जो रोल्फ गोंजाल्विस थे, जो गोंजाल्विस हैं, वो किस देश के प्रधानमंत्री हैं जिन पर हाल ही में हमला हुआ है, जिसका नि, जिसका निंदा हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर चुके हैं। तो जो आपका नाइन्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका बी नंबर करेक्ट होगा। ठीक है, तो वो सेंट विंसेंट के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट है टेंथ नंबर। टेंथ नंबर है, हाल ही में किस देश ने काकोरी ट्रेन षड्यंत्र का नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया है? उस उस राज्य का नाम बताना है जिसने काकोरी ट्रेन षड्यंत्र का नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है पंजाब, सेकंड में है हरियाणा, थर्ड में है गुजरात एंड फोर्थ में है उत्तर प्रदेश है। सो जो टेंथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, उत्तर प्रदेश ने जो काकोरी ट्रेन षड्यंत्र षड्यंत्र का जो नाम था, जो उसका नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया है। ठीक है, तो आप इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट है इलेवेंथ नंबर। इलेवेंथ नंबर है, अंतर्राष्ट्रीय सेना खेल 2021 का सातवां संस्करण किस देश में आयोजित किया गया है? आपसे यहाँ से दो क्वेश्चन उठ सकते हैं, दो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि जो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सेना 2021 में हुआ था वो कौन सा संस्करण था, तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये सातवां संस्करण है। ठीक, अब सेकेंड क्वेश्चन है कि वो सातवां संस्करण अंतर्राष्ट्रीय सेना खेल का सातवां संस्करण किस देश में आयोजित किया जा रहा है? तो आपको ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि किस देश में आयोजित किया जा रहा है, तो आपसे दूसरा क्वेश्चन ये बन सकता है। तो जो आपका इलेवेंथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यानी रसिया में अंतर्राष्ट्रीय सेना खेल 2021 का सातवां संस्करण आयोजित किया जाएगा। ठीक, तो आपका इलेवेंथ का सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है ninth number, sorry twelfth number. Twelfth number है शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ, शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के न्याय मंत्रियों के आठवीं बैठक में कितने भाग किसने भाग लिया? यानी एससीओ के जो जस्टिस जस्टिस मिनिस्टर थे उनमें आठवीं बैठक में भारत की ओर से किसने भाग लिया? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है स्मृति ईरानी, सेकंड में है नरेंद्र मोदी, थर्ड में है अमित शाह एंड फोर्थ में है किरण रिजिजू। तो जो ट्वेल्थ का करेक्ट आंसर आएगा आपका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, यानी किरण रिजिजू भारत की तरफ से किरण रिजिजू एससीओ में जस्टिस मिनिस्टर के रूप में भाग लिए हैं। नेक्स्ट है थर्टींथ नंबर। थर्टींथ नंबर है भारतीय प्रधानमंत्री ने पीएम किसान की कौन सी किस्त जारी की है? जो हाल ही में पीएम किसान का जो किस्त किसानों के बैंक में जमा हो रहे हैं, तो कौन से किस्त जमा हो रहे हैं आपको बताना है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है एट, सेवेंथ में नौ, टेंथ, थर्ड में है टेंथ एंड फोर्थ में है ट्वेल्थ। यानी वो आठवां किस्त है, नौवां किस्त है, दसवां किस्त है या बारहवां किस्त है। तो जो आपका थर्टींथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, यानी वो नौवां किस्त है जो हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पीएम किसान द्वारा डीबीटी के डीबीटी द्वारा डायरेक्ट बेनिफिशियल फंड के द्वारा ट्रांसफर द्वारा डायरेक्ट बेनिफिशियल ट्रांसफर द्वारा उन्होंने ये किसान के बैंकों में खेती करने के लिए पैसा जमा किए हैं। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर है भारत में पहली बार किस बल ने अपनी दो महिला अधिकारियों को युद्ध में शामिल किया है? एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है बीएसएफ, सेकंड में है आईटीबीपी, थर्ड में है सीआईएसएफ एंड फोर्थ में है सीआरपीएफ है। आपको बताना है कि भारत में पहली बार किस बल ने अपनी दो महिला अधिकारियों को युद्ध में शामिल किया है? बीएसएफ, आईटीबीपी, सीआईएसएफ या सीआरपीएफ है। तो जो फोर्टीन्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है फिफ्टीन नंबर। फिफ्टीन नंबर ये आपका एस डब्ल्यू क्वेश्चन है हमेशा की तरह, और मुझे अच्छा है कि बहुत सारे अच्छा लगा है कि बहुत सारे लोग इसमें इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं। एंड आज एस डब्ल्यू क्वेश्चन है कि भारत के कैबिनेट सचिव के रूप में किसकी सेवाओं को एक वर्ष की ओर अवधि के लिए बढ़ा दिया गया है, यानी उनकी अवधि समाप्त हो चुकी थी लेकिन एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया है। एंड आपके फर्स्ट ऑप्शन में है नेहा मदन, सेकंड में है राजीव गौबा, थर्ड में है अनुराग ठाकुर एंड फोर्थ में है चिराग पासवान है। तो मैं आशा करूंगा कि हमेशा की तरह इसका भी जवाब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कमेंट कीजिएगा। सो वीडियो अच्छी लगी और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.